Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, आज इस आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Azure और गूगल क्लाउड के बीच में साइट टू साइट VPN कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं। ओके, तो Azure पोर्टल पे मैं ऑलरेडी लॉगिन कर चुका हूँ। गूगल कंसोल पे हम लोग लॉगिन करेंगे। यहाँ पर आप गूगल में जाके गूगल क्लाउड कंसोल सर्च मारिए और जो पहले ही आएगा आप इसको ओपन कीजिए। ओके, और इसके बाद मैं अपना जीमेल का आईडी सेलेक्ट करता हूँ और मैं यहाँ पर डालता हूँ पासवर्ड। ओके, तो मैं गूगल क्लाउड के कंसोल पे लॉगिन कर चुका हूँ। ओके, तो अब हमें क्या करना है, site to site VPN configure करना है गूगल क्लाउड में और Azure क्लाउड में, क्योंकि दोनों ही दोनों क्लाउड जो है डिफरेंट क्लाउड है, सेम क्लाउड नहीं है, डिफरेंट क्लाउड है। तो दोनों के बीच में हमें जो है site to site VPN connectivity establish करनी है। ओके, तो यहाँ से मैं अपना प्रोजेक्ट चूज़ करता हूँ, मेरा बाय डिफ़ॉल्ट वही प्रोजेक्ट है। ओके, अब चलिए सबसे पहले हम Azure साइड से कॉन्फ़िगरेशन करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप रहेगा Azure साइड से हमारा कि हम एक Virtual Network बनाएं। तो मैं यहाँ से सर्च मारता हूँ Virtual Network और यहाँ पर मैं ऐड करता हूँ Virtual Network को। यहाँ पर मैं एक नया रिसोर्स ग्रुप देता हूँ, इसका नाम देता हूँ मैं Azure to GCP, यानी कि ये मैंने रिसोर्स ग्रुप दे दिया। ओके, Azure to GCP मतलब गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म। ओके, और मैं यहाँ पर Virtual Network का नाम देता हूँ Azure to GCP hyphen V net. Okay, इसको मैं डाल देता हूँ वेस्ट यूरोप में। नेक्स्ट करता हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट जो एड्रेस स्पेस है मैं इसको रहने देता हूँ ten dot one dot zero dot zero dot sixteen वाला, सबनेट डिफ़ॉल्ट रहने देता हूँ। नेक्स्ट करता हूँ और रिव्यू प्लस क्रिएट पे डायरेक्टली क्रिएट क्लिक करता हूँ और इसको क्रिएट करता हूँ। ओके, उसी तरह गूगल क्लाउड की साइड से भी मैं Virtual Network बना लेता हूँ। तो मैं जाऊँगा यहाँ पर स्टार्ट में और यहाँ पर जाके आप सर्च कीजिएगा VPC network. Okay, VPC network, यहाँ पर मैं एक वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क बना रहा हूँ गूगल क्लाउड में। तो मैं यहाँ से करता हूँ क्रिएट VPC नेटवर्क और मैं इसको एक मीनिंगफुल नेम दे देता हूँ। यहाँ पर इसको देता हूँ GCP to Azure VNet. Okay, और मैं यहाँ पर जाता हूँ, यहाँ पर सबनेट का नाम दे देता हूँ मैं GCP to Azure subnet. Okay, region same region select करना पड़ेगा जो हमने Azure में सेलेक्ट किया है, वो है मेरा वेस्ट यूरोप। ओके, और आईपी एड्रेस रेंज देता हूँ मैं one ninety two dot one sixty dot zero dot zero forward slash sixteen का। ओके, और बाय डिफ़ॉल्ट ये रहने देता हूँ, डन कर देता हूँ और इसको करता हूँ क्रिएट। तो मेरा अब गूगल क्लाउड के साइड से मैंने Virtual Network बना लिया है। ओके, ये मेरा अभी बन रहा है, यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं और यहाँ नोटिफिकेशन में भी आप देख सकते हैं। ओके, तो जब तक ये बनता है यहाँ पर, तब तक हम जाते हैं अपने यहाँ पर, कहाँ पर, azure में, और azure में जाके हमारा जो Virtual Network बना है उसको ओपन करते हैं। और मेरा ये Virtual Network है, देखिए इस Virtual Network पर मैं जाता हूँ सबनेट, और सबनेट्स में यहाँ पर हमें एक गेटवे सबनेट बनाना पड़ेगा। तो गेटवे सबनेट जो इसने ऑटोमेटिकली ले लिया है, एड्रेसेस रेंज ले लिया है इसने, इसको रहने देता हूँ डिफ़ॉल्ट में और ओके पे क्लिक करता हूँ। तो मेरा ये एक गेटवे सबनेट मैंने azure साइड से बना लिया है। ओके, Google Cloud के साइड से आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ Virtual Network ही बनाना होता है। यहाँ पर ऐसा कुछ गेटवे सबनेट टाइप का कुछ कंसेप्ट नहीं है। ओके, तो अब मैं azure में जाता हूँ वापस, और azure में जाके मैं एक काम करता हूँ, नेक्स्ट स्टेप जो रहेगा वो हमारा Virtual Network गेटवे बनाना रहेगा। ओके, अब हम जाते हैं Virtual Network गेटवे। आप यहाँ पर जाके Virtual Network गेटवे सर्च कर सकते हो। ओके, यहाँ पर मैं ऐड पे क्लिक करता हूँ और मैं इसको एक नाम दे देता हूँ Azure to G C P V N G, यानी कि Virtual Network गेटवे। इसको भी मैं सेम रिसोर्स ग्रुप में रखूँगा जिसमें हमारा Virtual Network है। बाय डिफ़ॉल्ट मैं यही रहने देता हूँ, सब डिफ़ॉल्ट रहने देता हूँ। Virtual Network मैं चूज़ करूँगा जो हमने बनाया हुआ था। इसने गेटवे सबनेट ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लिया है। पब्लिक आईपी एक नया बनाता हूँ, Azure to G C P P I P, यानी कि ये गेटवे का हमारा पब्लिक आईपी है। ओके, और मैं बाय डिफ़ॉल्ट सब रहने देता हूँ और क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। तो ये मैंने कर दिया क्रिएट पे क्लिक। ओके, तो गाइज़ जब तक ये बनता है मेरा Virtual Network गेटवे, क्योंकि ये अराउंड 45 मिनट्स का टाइम लेगा। ओके, तो जब तक ये बनता है तब तक मैं एक काम करता हूँ, एक वर्चुअल मशीन भी बना देता हूँ, क्योंकि हमें azure के वीएम को Google Cloud के वीएम से आपस में पिंग करा के देखेंगे। उसी तरह Google Cloud के वीएम से हम लोग azure के वीएम को प्राइवेट आईपी से पिंग करा के देखेंगे। तो हमें दोनों तरफ एक वर्चुअल मशीन बनानी पड़ेगी। तो मैं पहले azure में ही एक वर्चुअल मशीन बना लेता हूँ जब तक मेरा यहाँ पर Virtual Network गेटवे बनता है। वर्चुअल मशीन पे जाता हूँ और मैं रिसोर्स ग्रुप अपना चूज़ करता हूँ। यहाँ पर मैं डाल देता हूँ Azure V M, okay one. Okay, इसको रीजन सेम होना चाहिए और इमेज में 2016 का सेलेक्ट कर लेता हूँ। साइज़ में यही रहने देता हूँ और एक आईडी पासवर्ड दे देता हूँ जिससे कि मैं वर्चुअल मशीन को कनेक्ट कर सकूँ। तो ये मैंने आईडी पासवर्ड दे दिया है और उसके बाद बाय डिफ़ॉल्ट सब रहने देता हूँ। नेक्स्ट पे जाता हूँ, फिर नेक्स्ट पे जाता हूँ। नेटवर्किंग में ऑटोमेटिकली इसने Virtual Network मेरा कनेक्ट कर लिया है। पब्लिक आईपी एक मैं नया ऑटोमेटिकली बना रहा है। नेटवर्क सिक्योरिटी ग्रुप फ़िलहाल मैं नन कर देता हूँ, मुझे नहीं चाहिए फ़िलहाल। नेक्स्ट करता हूँ, इसको ऑफ कर देता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ और रिव्यू प्लस क्रिएट पे क्लिक करता हूँ और उसके बाद फिर क्रिएट पे हम लोग क्लिक करेंगे। तो जब तक ये क्रिएट होता है हमारा azure में वर्चुअल मशीन, तब तक मैं क्या करता हूँ, Google Cloud में जाके एक वर्चुअल मशीन बना लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर स्टार्ट में जाऊँगा और नीचे आता है कंप्यूट इंजन। कंप्यूट इंजन में वीएम इंस्टेंस पे जाएंगे आप और वीएम इंस्टेंस पे जाने के बाद अभी हमारे पास कोई वीएम नहीं है यहाँ पर, क्रिएट करता हूँ और यहाँ पर मैं एक नाम दे देता हूँ। यहाँ पर मैं नाम दे देता हूँ इसको G C P V M one, यानी Google cloud V M one. Okay, इसको भी मैं सेम रीजन में रखूँगा वेस्ट यूरोप में, क्योंकि हमने Azure में वेस्ट यूरोप में बनाया हुआ है सब कुछ, तो यहाँ पर भी हम वेस्ट यूरोप रीजन में ही रखेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट मैं सब रहने देता हूँ इसको और इमेज चूज़ कर लेता हूँ यहाँ से मैं विंडोज़ का इमेज। तो मैं विंडोज़ सर्वर पे जाता हूँ और यहाँ से विंडोज़ 2012 ले लेते हैं। चलो साइज़ में डिस्क का हंड्रेड जी बी दे देता हूँ और सेलेक्ट करता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर नीचे आके देखेंगे फायरवॉल के नीचे यहाँ पर आपका नेटवर्किंग आ रहा है। आप नेटवर्किंग पे क्लिक कीजिए, थोड़ा सा ऊपर जाइए और नेटवर्किंग में जाके यहाँ पर जो है आपका जो नेटवर्क आपने गूगल क्लाउड में बनाया है उसको डिफ़ॉल्ट की जगह आप उस Virtual Network को सेलेक्ट कीजिए जो आपने बनाया है गूगल क्लाउड में। ओके, उसका सब नेटवर्क आपका ऑटोमेटिकली आ जाएगा, सब कुछ ओके है। डन पे क्लिक कीजिए और क्रिएट पे क्लिक करते हैं। तो ये मेरा अभी जो है गूगल क्लाउड में वर्चुअल मशीन बन रहा है। तब तक यहाँ पर जाके देखते हैं। ओके, Azure साइड में मेरा वीएम बन चुका है। इसका मैं आरडीपी पब्लिक आईपी से ले लेता हूँ। तो इसका मैं आरडीपी ले रहा हूँ। Azure यूज़र मैंने आईडी पासवर्ड दिया था, आईडी दिया था और मैं इसको पासवर्ड डाल के कनेक्ट करता हूँ। तो ये मेरा Azure का वीएम जो है मैं कनेक्ट कर चुका हूँ यहाँ से। इसके बाद जब तक ये लॉगिन होता है तब तक मैं गूगल क्लाउड में देखता हूँ मेरा वीएम बना है कि नहीं बना। ओके, तो मेरा ये वीएम बन चुका है और इसका जो प्राइवेट आईपी है वो जो हमने नेटवर्क बनाया था Virtual Network गूगल क्लाउड में, वहाँ से उसने एक प्राइवेट आईपी पिक किया है और ये इसका एक्सटर्नल आईपी यानी कि इसका पब्लिक आईपी है इसको कनेक्ट करने के लिए। ओके, तो मेरा ये वीएम देखता हूँ मैं, इसको मैं होस्ट नेम चेक कर लेता हूँ एक बार। होस्ट नेम तो मेरा Azure वीएम है ये। ओके, अब मैं इसको पब्लिक आईपी से कनेक्ट करता हूँ। तो गाइज बाय डिफ़ॉल्ट जो है आपका Azure गूगल क्लाउड का जो वर्चुअल मशीन है वो आपका पब्लिक आईपी से बाय डिफ़ॉल्ट ऐसे कनेक्ट नहीं होता है। ओके, क्योंकि गूगल क्लाउड वालों का सिक्योरिटी इतना स्ट्रांग है कि वो लोग बाय डिफ़ॉल्ट जो है भले आपका पब्लिक आईपी असाइन है इसको, लेकिन फिर भी जो है वो एक्सेस नहीं होगा। देखिए ये अभी तक कनेक्ट ही कर रहा है लेकिन ये जो है कनेक्ट नहीं होगा। तो गूगल क्लाउड के <coughs> वर्चुअल मशीन को वर्चुअल मशीन बनाने के बाद अगर आपको उसको पब्लिक आईपी से कनेक्ट करना है तो उसके लिए आपको फायरवॉल रूल बनाना पड़ता है गूगल क्लाउड में। तो चलिए मैं जाता हूँ फायरवॉल में, वीपीसी नेटवर्क्स में जाता हूँ और वीपीसी नेटवर्क में जाके फायरवॉल पे जाता हूँ।
और फायरवॉल में जाके एक नया फायरवॉल रूल बनाऊंगा मैं। यहाँ पर मैं दे देता हूँ मेरा फायरवॉल वन करके ऐसा नाम दे देता हूँ। यहाँ से नेटवर्क में सेलेक्ट कर लेता हूँ गूगल क्लाउड का नेटवर्क। प्रायोरिटी मैं इसको कुछ भी दे देता हूँ, वन थाउजेंड वन दे देता हूँ, ओके, क्योंकि प्रायोरिटी आप ज़ीरो से six five five three five तक आप कुछ भी दे सकते हो, ओके। तो ये मैंने गूगल क्लाउड का नेटवर्क सेलेक्ट कर लिया है और ये प्रायोरिटी दे दी है। और टारगेट में मैं करता हूँ कि all instance in the network select करता हूँ, यानी कि जो कुछ भी इस नेटवर्क में जो कुछ भी आईपी है उसको मैं कनेक्ट कर सकूँ, यानी कि इस नेटवर्क में, इस रीजन के इस नेटवर्क में जो कुछ भी है उसको मैं कनेक्ट कर सकूँ, ओके। सोर्स फिल्टर में मैं आईपी रेंज ही रहने देता हूँ। सोर्स आईपी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको एग्जांपल दे रहा है कि आपको कोई पर्टिकुलर आईपी को कनेक्ट कराना है इस वी, इस, इस आईपी, इस एड्रेस, इस नेटवर्क से, या फिर आपको अगर सारे के सारे इस नेटवर्क से अगर आपको सारे वीएम कनेक्ट करवाने हैं तो आप क्या करो, zero dot zero dot zero dot zero forward slash zero का नेटवर्क यहाँ पर डिफाइन कर दो। तो इससे क्या होगा कि आपका सारे नेटवर्क पे इस नेटवर्क से एक्सेस होगा, इस वाले वर्चुअल, जो भी वर्चुअल मशीन इस नेटवर्क में रहेगा उससे सारा का सारा कनेक्ट होगा, ओके। तो मैंने by default zero dot zero dot zero dot forward slash zero कर दिया है और मैं सब कुछ बाय डिफ़ॉल्ट रहने देता हूँ। और यहाँ पर प्रोटोकॉल्स एंड पोर्ट्स में मैं अलाउ ऑल कर देता हूँ। आप चाहिए तो स्पेसिफाई भी कर सकते हो कौन सा ओपन करना है। मैं बाय डिफ़ॉल्ट अलाउ ऑल कर देता हूँ और क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। तो गाइज़ मेरा ये फायरवॉल रूल बना दिया है ताकि मैं गूगल क्लाउड के वर्चुअल मशीन को पब्लिक आईपी से कनेक्ट कर सकूँ, ओके। तो मेरा नोटिफिकेशन में देख सकते हो फायरवॉल रूल बन चुका है। अब मैं फिर से जाता हूँ और मेरे कंप्यूट इंजन में वीएम इंस्टेंस में, और मैं इसको पब्लिक आईपी कॉपी करता हूँ और मैं पेस्ट करता हूँ और एंटर मारता हूँ। तो ये देखिए अब मेरा इसका आरडीपी आ गया पब्लिक आईपी से। तो गाइज़ आपने देखा होगा कि गूगल क्लाउड में जो है जब मैंने वीएम बनाया तो मुझे आईडी पासवर्ड कहीं इसने पूछा नहीं, क्योंकि गूगल क्लाउड में क्या होता है कि वीएम बनने के बाद आप यहाँ पर जाइए आरडीपी में और यहाँ पर आपको सेट विंडोज़ पासवर्ड करना पड़ता है। यहाँ पर आप कुछ भी दे सकते हो, जैसे मैं यहाँ पर देता हूँ जीसीपी यूज़र, ये मेरा यूज़र दे देता हूँ और मैं सेट पे क्लिक करता हूँ और सेट पे करने के बाद ये मुझे पासवर्ड देगा यहाँ पर जो ऑटो जनरेटेड पासवर्ड रहता है, ये देखिए। तो इस पासवर्ड को कॉपी कर लीजिए और इसको मैं एक सेव कर लेता हूँ यहाँ पर। और गूगल क्लाउड का मेरा क्या था, जीसीपी यूज़र था, ओके। तो मैं पासवर्ड को कॉपी कर लेता हूँ और मैं फिर से कनेक्ट करता हूँ गूगल की मशीन को और यहाँ पर डालता हूँ जीसीपी यूज़र और पेस्ट करता हूँ पासवर्ड, ओके करता हूँ।
तो ये देखिए मेरा गूगल क्लाउड का वर्चुअल मशीन भी कनेक्ट हो गया है। गूगल क्लाउड में जो है आपका हर बार जब भी आप वीएम क्रिएट करोगे तो आपको हर बार पासवर्ड जनरेट करना पड़ेगा। आई थिंक मैं श्योर नहीं हूँ क्योंकि मैं गूगल क्लाउड का मैं एक्सपर्टीज़ नहीं हूँ। मैं जस्ट आपको just site to site VPN connectivity establish करना बता रहा हूँ कि गूगल क्लाउड और Azure के बीच में साइट टू साइट VPN कैसे स्टैब्लिश करते हैं कनेक्टिविटी। ओके, इसको क्लोज कर देता हूँ। तो मेरा दोस्तों ये जो है गूगल क्लाउड का वीएम मेरा बन चुका है। डेस्कटॉप में आप गूगल क्लाउड कंसोल देखेंगे ओपन किया हुआ। डेस्कटॉप में Google cloud Google cloud shell है। कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करके मैं एक बार वेरीफाई कर लेता हूँ। होस्ट नेम, तो ये मेरा G C P V M one है। तो अब मैं एक काम करता हूँ, गूगल क्लाउड के वीएम को और Azure के वीएम में दोनों फायरवॉल मैं डिसेबल कर देता हूँ, ताकि जब हमारा वीपीएन कनेक्टिविटी स्टैब्लिश हो तो हमें कुछ दिक्कत ना आए। तो मैं फ़िलहाल ये गूगल क्लाउड के वर्चुअल मशीन में मैंने फायरवॉल ऑफ कर दिया है। ओके, और मेरा यहाँ पर भी जाके, कहाँ पर Azure के वर्चुअल मशीन में भी जाके मैं फायरवॉल इसको ऑफ कर देता हूँ। ओके, तो बंद कर देता हूँ, इसको बंद कर देता हूँ। तो गाइज बाय डिफ़ॉल्ट ये पिंग तो होंगे नहीं क्योंकि जो है दोनों डिफरेंट डिफरेंट क्लाउड हैं। आप चाहिए तो वेरीफाई भी कर सकते हो। मैं गूगल क्लाउड के वीएम का प्राइवेट आईपी पिंग करता हूँ, कहाँ से, Azure के वीएम्स के अंदर से। तो ये देखिए नहीं होगा बाय डिफ़ॉल्ट पिंग। ओके, उसी तरह गूगल क्लाउड के वीएम से अगर आप Azure के वीएम का प्राइवेट आईपी पिंग करोगे तो नहीं होगा। ओके, तो ये हमारा सेटअप इतना रेडी हो चुका है। तब तक मैं यहाँ पर देखता हूँ Azure में कि हमारा Virtual Network गेटवे अभी तक डिप्लॉय नहीं हुआ है। तो गाइस जैसे कि मैंने बोला ये मैक्सिमम 45 मिनट्स लेगा। तब तक के लिए मैं वीडियो को पॉज करता हूँ और उसके बाद हम लोग कंटिन्यू करेंगे। ओके, सो गाइज मेरा जो है Azure में Virtual Network गेटवे बन चुका है। ये देखिए डिप्लॉयमेंट सक्सीड हो गया है। इसने करीबन 25 मिनट लिया है बनाने में। तो मैं यहाँ से रिसोर्स पे जाता हूँ, Virtual Network गेटवे पे जाता हूँ और ये देखिए मेरा कॉन्फ़िगर हो चुका है। ये इसको पब्लिक आईपी मिल चुका है। ओके, अब हम जाते हैं गूगल क्लाउड पे और गूगल क्लाउड पे हम लोग क्या करेंगे, हाइब्रिड कनेक्शन में जाएंगे। हाइब्रिड कनेक्टिविटी में आप यहाँ नीचे से भी जा सकते हो, यहाँ पर जाके, यहाँ पर जाके नेटवर्किंग में आप हाइब्रिड कनेक्टिविटी पे जाइए और वीपीएन पे क्लिक कीजिए। वीपीएन पे क्लिक करने के बाद आप नया वीपीएन क्रिएट कीजिए। मैं यहाँ पर क्लासिक वीपीएन क्रिएट करता हूँ। ओके, क्योंकि हमें बीजीपी वाला अभी फ़िलहाल नहीं करना है। हम लोग डायनेमिक राउटिंग या स्टैटिक राउटिंग अगर आपको करना है तो आप क्लासिक वीपीएन पे क्लिक कीजिए, कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ का जो क्लाउड का, गूगल क्लाउड का जो नेटवर्क है, गेटवे है, आप उसको एक नाम दे दीजिए। तो मैं दे देता हूँ G C P to Azure V N G virtual network gateway. Okay, नेटवर्क, कौन से नेटवर्क को कनेक्ट करना है मुझे, जो मैंने नेटवर्क गूगल क्लाउड में बनाया है उसको। रीजन मेरा वही रहेगा जिस रीजन में मेरा Azure में Virtual Network गेटवे और Virtual Network बना हुआ है। तो हमारा था वेस्ट यूरोप में, तो मैं यहाँ से जाता हूँ वेस्ट यूरोप सेलेक्ट करता हूँ। अब मुझे जो है गूगल क्लाउड का जो मैं Virtual Network गेटवे बना रहा हूँ इसको भी एक पब्लिक आईपी देना पड़ेगा, जैसे कि हमने Azure में Virtual Network गेटवे बनाने के टाइम पे पब्लिक आईपी बनाया था। ओके, तो मैं यहाँ पर जाता हूँ और क्रिएट आईपी एड्रेस करता हूँ और मैं इसको दे देता हूँ G C P to Azure P I P. Okay, reserve पे क्लिक करता हूँ तो मेरा ये पब्लिक आईपी बन जाएगा। तो ओके, तो ये बन चुका है, ये पब्लिक आईपी मिल चुका है इसको। अब इसके अंदर मुझे टनल बनाना पड़ेगा, तो मैं टनल का नाम दे देता हूँ G C P to Azure tunnel. G C P to Azure tunnel मैंने नाम दे दिया है। अब यहाँ पर क्या बोलता है, टनल बनाने के टाइम पे बोलता है कि रिमोट पेयर आईपी एड्रेस चाहिए, यानी कि पब्लिक आईपी हमें यहाँ पर देना पड़ेगा। Azure में जो Virtual Network गेटवे बनाया हमने उसका पब्लिक आईपी हमें गूगल क्लाउड के टनल में हमें कॉन्फ़िगर करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ से Azure का जो हमने Virtual Network गेटवे का पब्लिक आईपी इसको कॉपी करता हूँ और गूगल क्लाउड के जो टनल है वहाँ पर मैं रिमोट पेयर एड्रेस में डाल देता हूँ। ओके, ये मैंने पब्लिक आईपी दे दिया है। आई के वर्जन में यही रहने देता हूँ। यहाँ पर मुझे एक प्री शेयर्ड की देनी होगी। प्री शेयर्ड की मतलब क्या होता है कि आपको अगर दो क्लाउड के बीच में या ऑन प्रेमिसेस और Azure के बीच में या फिर ऑन प्रेमिसेस क्लाउड के बीच में अगर आपको कनेक्टिविटी स्टैब्लिश करनी है तो उसके लिए क्या करते हैं, दोनों गेटवे क्या करते हैं आपस में हैंडशेक करते हैं। तो हैंडशेक करने के लिए हमें प्री शेयर्ड की यहाँ डिफाइन करनी होती है। तो फिलहाल मैं यहाँ पर मैनुअली ये की दे देता हूँ। आप कोई भी एक ऐसी की दे सकते हो जो आप याद रख सको। अगर आप चाहिए तो जनरेट भी कर सकते हो, बट जनरेट में क्या होगा, बहुत लंबा की जनरेट होगा जो कि आपका अल्फा न्यूमेरिक और स्पेशल कैरेक्टर रहते हैं। ओके, तो मैंने एक बहुत सिंपल सा शेयर्ड की दे दिया है। मैं यहाँ पर इसको राउट बेस्ड कर देता हूँ क्योंकि मैंने Azure में जो है route based virtual network gateway बनाया है। ओके, अब जब मैं यहाँ राउट बेस्ड सेलेक्ट करूँगा तो यहाँ पर जो है मुझे remote network IP address range पूछ रहा है। तो हमारा रिमोट में, यानी कि रिमोट मतलब Azure में हमारा Virtual Network कौन सा था, तो यहाँ पर मैं टाइप सर्च करता हूँ Virtual Network और ये मेरा नेटवर्क था। इसका मेरा एड्रेस स्पेस क्या था, ये मेरा एड्रेस स्पेस था। मैं इस रेंज को कॉपी करता हूँ और इसको मैं टनल में यहाँ पर राउट बेस्ड में जाके कॉन्फ़िगर कर देता हूँ और इसके बाद डन पे क्लिक करता हूँ। ओके, तो गाइज ये मेरा गूगल क्लाउड की साइड से ये मेरा VPN गेटवे बना दिया है और ये मैंने टनल भी बना दिया। अब मैं इसको करता हूँ क्रिएट। ओके, तो मेरा ये जो है अभी गूगल क्लाउड में Virtual Network गेटवे कॉन्फ़िगर हो रहा है। अब हमें नेक्स्ट स्टेप क्या करना होगा, एक बार इसको बनने देते हैं, ये थोड़ा सा टाइम लेगा, दो चार मिनट का टाइम लेगा। तब तक के लिए मैं वीडियो को फिर से पॉज करता हूँ।
सो गाइज़ मेरा जो है गूगल क्लाउड में वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क या Virtual Network गेटवे बन चुका है, ये देखिए, और इसको आईपीए मिल गया है। और मेरा Cloud VPN टनल में जाऊंगा तो मेरा टनल भी बन चुका है। लेकिन यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर VPN टनल स्टेटस अभी फर्स्ट हैंड हैंडशेक का एरर दे रहा है, यानी कि अभी ये Azure का जो हमने इसमें पब्लिक आईपी और Azure का जो Virtual Network आईपी कॉन्फ़िगर किया था वो अभी इसके साथ कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन कम्युनिकेट इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि अभी हमने Azure साइड से हमने जो हमने प्री शेयर्ड की गूगल क्लाउड में दी थी वो की नहीं दी है, और साथ ही साथ हमने Azure क्लाउड में यहाँ का जो पब्लिक आईपी है, यहाँ का जो VPN गेटवे का पब्लिक आईपी है और गूगल क्लाउड का जो आपका नेटवर्क का जो एड्रेस स्पेस है वो हमने अभी Azure में कॉन्फ़िगर नहीं किया है। ओके, तो चलिए चलते हैं Azure में, और यहाँ पर अब ये सब कॉन्फ़िगर करने के लिए हमें यहाँ पर क्या बनाना पड़ेगा, लोकल नेटवर्क गेटवे बनाना पड़ेगा। तो यानी कि गूगल क्लाउड में आपका टनल हो गया है और Azure में आपका लोकल नेटवर्क गेटवे हो गया है। ओके, तो यहाँ पर मैं ऐड पे क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ पर दे देता हूँ G C P to, sorry G C P नहीं, Azure टू जी सी पी, यहाँ पर मैं देता हूँ टनल, या फिर यहाँ पर हाँ टनल ही दे देता हूँ, ठीक है। और एड्रेस स्पेस, अब देखिए यहाँ पर एड्रेस जो मुझे देना है कहाँ का देना है, गूगल क्लाउड के Virtual Network गेटवे का पब्लिक आईपी हमें Azure के लोकल नेटवर्क गेटवे में डालना है। तो मैं जाता हूँ गूगल क्लाउड में और जो हमारा हमने Virtual Network गेटवे बनाया था गूगल क्लाउड में उसका पब्लिक आईपी है हमारा ये वाला। तो इसको मैं कॉपी करता हूँ और Azure में जाता हूँ, यहाँ पेस्ट करता हूँ। एड्रेस स्पेस, अब एड्रेस स्पेस हमने क्या बनाया था वो हम गूगल क्लाउड में जाके वीपीसी नेटवर्क में, वीपीसी नेटवर्क में जाके देखते हैं कि हमारा एड्रेस, एड्रेस रेंज क्या है वहाँ पर। यहाँ नीचे आओ, नीचे आके आपको पता चलेगा कि हमारा एड्रेस रेंज ये वाला था। ओके, ये हमने Virtual Network बनाया था गूगल क्लाउड में, तो इसका एड्रेस स्पेस हमने कॉपी कर लिया और यहाँ पर Azure में हमने कॉन्फ़िगर कर दिया है। बाय डिफ़ॉल्ट सब हम लोग कॉन्फ़िगर बीजीपी नहीं करेंगे क्योंकि हमने बीजीपी कॉन्फ़िगर नहीं कर रहे हैं यहाँ पर। सब्सक्रिप्शन चूज़ करेंगे आप, रिसोर्स ग्रुप मेरा जो मैंने बनाया था वो लूँगा मैं, और लोकेशन मेरा सेम होना चाहिए वेस्ट यूरोप। अब मैं करूँगा क्रिएट। तो ये क्रिएट होने में कुछ दो तीन मिनट का टाइम लेगा, देखते कितना टाइम लेता है ये। तो ओके, तो जब तक ये बनता है तब तक के लिए मैं फिर से जो है वीडियो को पॉज करता हूँ। सो गाइज़ मेरा जो है लोकल नेटवर्क गेटवे बन चुका है और मैं यहाँ पर रिफ़्रेश मार के देखता हूँ। ओके, ये बन गया है। अब मैं इसको ओपन करता हूँ Azure साइड से लोकल नेटवर्क गेटवे को, और यहाँ पर कनेक्शंस में जाता हूँ और कनेक्शंस में मैं ऐड करता हूँ। ओके, ऐड करने के बाद यहाँ पर मैं एक कनेक्शन डालता हूँ Azure to GCP connection. Okay, Virtual network gateway मैं सेलेक्ट करता हूँ जो मैंने यहाँ बनाया था। मेरा लोकल नेटवर्क गेटवे का टनल ऑटोमेटिकली आ गया। शेयर्ड की यहाँ पर मैं वही डालूंगा जो मैंने गूगल क्लाउड में डाली थी कॉन्फ़िगर करने के टाइम पे। ओके, बाकी सब प्रोटोकॉल मैं डिफ़ॉल्ट रखूँगा और ओके पे क्लिक करूँगा। तो ये क्रिएट हो रहा है कनेक्शन यहाँ पर Azure साइड में, और तब तक हम गूगल में जाके देखते हैं हमारा जो हमने VPN बनाया था। तो अभी ये नो इनकमिंग पैकेट दिखा रहा है क्योंकि अभी यहाँ पर जो है Azure साइड में हमारा कनेक्शन हम आ, हमने जस्ट इस्टेब्लिश किया है, हमने प्री शेयर्ड की जस्ट अभी डिफाइन करी है। ओके, सारे जो गूगल क्लाउड की जो डिटेल्स थी वो सब हमने अभी जस्ट डिफाइन करी है यहाँ पर। तो अभी ये देखिए आपको अननोन दिखा रहा है, ये यहाँ पर कनेक्टेड स्टेट दिखाना चाहिए। तो मैं गूगल क्लाउड में भी एक बार जाके चेक कर लेता हूँ और रिफ्रेश मार के देखता हूँ। तो ये देखिए, यानी कि गूगल ने Azure के साथ हैंडशेक कर लिया है और कनेक्शन जो है दोनों उसने गूगल क्लाउड ने स्टैब्लिश कर लिया Azure के वीएम के साथ, Azure के नेटवर्क के साथ। ओके, तो उसी तरह हमारा Azure के साइड से भी हमारा यहाँ पर कनेक्शन स्टेटस कनेक्टेड आना चाहिए, तो ही जाके हम Azure के वीएम को गूगल के वीएम से पिंग कर पाएंगे और गूगल के वीएम को Azure के वीएम से पिंग कर पाएंगे। तो गाइज इसमें अराउंड 10 मिनट का टाइम लगता है इसको स्टेटस अपडेट होने के लिए। जब तक ये अपडेट होता है तब तक के लिए मैं वीडियो को फिर से पॉज करता हूँ। सो गाइज मेरा जो है आप देख रहे होंगे यहाँ पर स्टेटस कनेक्टेड हो गया है, यानी कि अब Azure से गूगल क्लाउड के बीच में site to site connectivity establish हो चुकी है और उसी तरह गूगल से Azure के बीच में भी कनेक्टिविटी स्टैब्लिश हो चुकी है। तो चलिए अब हम जो है Azure के वीएम से गूगल का जो वीएम है उसके प्राइवेट आईपी को पिंग कर, करने का कोशिश करते हैं। ओके, तो हमारा गूगल का जो वीएम था उसका प्राइवेट आईपी हम नोट कर लेते हैं। यहाँ से क्या है, कंप्यूट इंजन में जाके वीएम इंस्टेंस में जाएंगे और इसका जो है ये हमारा गूगल क्लाउड का वीएम का प्राइवेट आईपी है। इसको मैं जाता हूँ Azure वीएम में, ये मेरा Azure वीएम है। ओके, इसको पिंग करता हूँ मैं, तो ये देखिए सक्सेसफुली Azure वीएम से गूगल क्लाउड का वीएम का प्राइवेट आईपी सक्सेसफुली पिंग हो रहा है। उसी तरह मैं अब गूगल के वीएम से Azure के वीएम का प्राइवेट आईपी पिंग करता हूँ। तो मैं यहाँ पर जाके पहले Azure के वीएम का प्राइवेट आईपी नोट कर लेता हूँ। तो ओके, ये मेरा Azure के वीएम का प्राइवेट आईपी है। इसको मैं गूगल के वीएम पे जाता हूँ और पिंग करता हूँ। ये देखिए सक्सेसफुली जो है मेरा गूगल के वीएम से Azure के वीएम का प्राइवेट आईपी पिंग हो रहा है और आपस में कम्युनिकेट करना स्टार्ट कर दिया है। सो गाइज इस वीडियो में मैं आपको आप मैंने आपको एंड टू एंड कॉन्फ़िगरेशन बताया है Azure की साइड से भी और गूगल क्लाउड के साइड से भी। दोनों के बीच में कनेक्टिविटी अगर एस्टैब्लिश करानी है सक्सेसफुली तो मैंने आपको end to end connect options बताए हैं, सेटिंग्स बताएं कि आपको क्या क्या करना है गूगल क्लाउड की साइड से और Azure क्लाउड की साइड से। तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वाकई अच्छा लगा तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अब अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। So guys, thanks for watching this video.